बड़े आप दनी दिखाई दे रहे हो आपके पास में कितनी संपत्ती होगी सेड़ जी गुर्मुकी थे, सत्संगी थे और गुर्मुकी होते होई विवेक की बात करते हैं माराज समझ की बात करते हैं सेड़ जी ने उतर दिया माराजी हमारे पास में दन थोड़ा ही है कितना है बोले बीस जार रुपया बीस जार रुपया हाँ इतना ही है तो फिर आपके पुतर कितने है बोले दो पुतर है माराज आपकी आयू कितनी उमर कितनी है बोले दो साल की आयू लोग पास में कोई थे उन्होंने सुन लैकर ये मात्मा पोच रहे चिरड़ी क्या करए है लोगों से रहाने गया और क्ये दिया सिरड़ी मात्मा आपको पूच रहे हैं इनको आप सत्ये ने बताओ तो हम लोगों को कैसे सत्य बोलोगी है कैसे वई मात्मा ने पूछा कि आपके पास में धन कितना बताए कि वीस जार रिप्या आप तो बड़ा धनवान आदमी हो प्रोड पती हो शेर जी ने का वई जिस दिश्टी से संतों ने पूछा है मैंने उसी दिश्टी से जबाब दिया संत ने जो पूछा है उसे दिश्टी से हमने जबाब दिया है दन कितना है दन वीस जार रिप्या आज की तारी के पहला हमारे हाज से परवार्थ के लिए सत्संग के लिए सादू संतों की सेवा के लिए गवों के लिए गरीबों की सेवा के लिए आज के पहले 20.000 पे खर्च हुआ है वो दन ही हमारा है बागी क्रोड़ों की संपति आज सरीर छूड़ जा तो मेरा लोग बटवाड़ा करेंगे पीछे वो हमारा नहीं को सकता यह सिर्दान्त की बात है आज की तारे के पहला हमारे हाथ से जो कहते हैं पुषारत में परमारत में 20.000 पे खर्च हुआ है इसलिए मैं उन्हीं को हमारा धन मानता हूँ यही अथारत बात है यह साथ चलेगा हमाराज आपके पुट्र पांस है आप दो कैसे बतारे बोले दो यह बेटा है भई पुट्र यह पांच वो चाहिए साथ और कोई साथ नहीं चलेगा पुत्तर है दो पुन और पाप बस यही स्वा चलेगा माराज पुन्य है वो हमारी सिवा करेगा पाप उनका बद्रा दिनाव मत पड़ेगा माराज पाप और पुन्य यह दो ही पुत्तर है आपके अवस्ता सितर साल के आप दो साल के अवस्ता कैसे बताई सेर्दिन कावई मापरुसों की बाणी के सिद्दान से सच्छा हमारा जन्व उस दिन से माना जाता है जिस दिन हम गुर्देव की सरन गए नाम के दिक्षाली बजन के अग्याली और बजन में लगे उस दिन से जन्व माना जाता है तो उन से दान्स से मैंने दो साल की अउस्ता बताई, गुर्ध हरन कियाने, गुर्ध हरन कियाने, बजन में लगने दो साली ही हुआ है। यही आयू है, बाक कितना ही समय बिद गया है, वो बेकार विरता है। सेसो सेंस एकीशUn Taste अदम सब जावई वहत लपड़ियो सहस जो निशतरि लेखे-खेमे आवär रात और दिन का 21 साजन 600 हम सहस लेते हैं उन सहसो में से परमात्मा का नाम लेते लेते हम सहस लेते हैं वो इस सहस हमारा सवार तक ए कियमती है तो वो इस समय सौत तक है जो दिन जाए बज़न के लेंके सो दिन आसी घिंड्रती में श्दूलर कविर सहब का या असी दांत रहा वो ले कि जो बज़न में सादन में हमारी समय भी थे ज्यमन की वो इस समय सौत तक हैjalना जिस दिन हम घुर देप की सरन गए पापकुन तेरे संग चलेगा अवरन चाले लारो पापकुन तेरे संग चलेगा अवरन चाले लारो राम चर्ण बजे राम संगाती निर्धारा यादारो पापकुन तेरे संग चलेगा अवरन चाले लारो और कोई भी बस्तु तुम्हारे जीव साथ नहीं चलेगे राम चर्ण बजे राम संगाती परमात्मा हमारा संगी साती है निर्धारों का वो अदार है महाराज तो उनका नाम का सुम्रण करो और अपना जिमन को सपल सुर तक बनाओ के उल सुम्रण का ही वरसा करो इनसे ही हमारा उदार होगा कल्यान होगा महाराज बजन की बिगर अंत में पिस्ताना होगा अंत में रोना होगा अने एक प्रसंगों में हमारे महापुरसों ने समझाया है बजन की बिगर नाम के सुम्रण की बिगर जिमन का कोई अर्थ ने बई फरमाया हमारे मापुरसों ने देही नेन बिना देने सीर बिना देही नेन बिना और सरी सब ठीक है और नेन नितर नहीं है अंधा अदमी सुर्दास अदमी उनका जिवन अधूरा है माराज नेतर की बिना जिवन जिवन नहीं है देही नेन बिना देने सीर बिना धेन के दे गव को गव के दूद नहीं है तुष गव की क्या सोबा है माराज दूद की बिगर गव की सोबा नहीं है परवर फड़े बिना उंपहें जड़विना तरवर फड़विना जिस तरवर के फड़ नहीं लगे तो इस तरवर की क्या सोबा है प्रसंद्पर ध्यान देना भाई बैंब कि सारा जो दिष्ठान किसलिए दिया जाता है अंत में यही कहेंगे ऐसे नर्तन हरी भजन बिना सारा इतना दिष्ठान दे करके अंत में यही कहना है तरवर फड़ बिना पूपहें जड़ बिना जिस कुवा में पानी नहीं है तो उस कुवा के क्या किमत है भई कोई किमत नहीं है कुड है पूवत बिना जिस कुड में पूत्र का जनम नहीं है वो कुल सुना है माराज कुल सुना है पुत्र के विगर उस कुल के वाहन से समाप्ती होती है आगे कुल नहीं चलता कुल है पूत बीना हस्ति दंत बीना नारी कंत बीना हस्ति दंत बीना हाती के दो प्रकार के दान्त होते है खाने का दान्त अलग होता है दो दान्त दिखावटी होता हो हाती की सुंदरता के लिए और हमारे नहां पुरुस कहते हैं दिखावटी जो दान्त जो है ना पुरुस दान्तों को लेकर के ही हाती की किमत है माराज और वो दांत हाथी के ने होए तो हसते की कोई किमत नहीं है और ऐसा बताया कि जिन्दा हाथी की किमत कम होती है मरने के बाद में हाथी की किमत बढ़ती है ऐसा क्यों होता है जिन्दा का दांत अपने हाथ नहीं लगता मारा राज़ और वो किमत दांतों की हाती की नहीं है जिन्दा हाती की किमत इतनी नहीं होती है कि जिन्दा है तर तो उनको कितना आर देना पड़ता कितना खर्च देना पड़ता उनको मरने के बाद में वो दांत हात लगता है तो दांतों को लेकर कही हाती की किमत होती है और वो दांत हाथी के ने होए तो हाथी की कोई कीमत नहीं मारा है हस्ती दंत बीना नारी सजन कंत बीना जिस माता बेन को सजन पती ने मिले ग्याने विवे की भगत पती ने मिले मुल्ग मिल जाए सरावी मिल जाए अमली मिल जाए जुआरी मिल जाए उस माता बेनों का जिवन बड़ा दुक में बदीद होता है बहुत दुक्षी है माराज वो हम बहुत जगां बरमन करते देखते हैं ऐसा के लोग सराभी लोग है माता बेनों को परसान करते मार पिट करते कितना उनका अपमान करते उनसे वो बड़ी दुखी है कि लोग अमली हो जाते हैं माराज अमल से गर की बरबादी कर देता है और उन लोगों से ही वो दुखी है कुछ जुआ की आदत है जुआ में अपना दर्वे को खो बेड़ता है उनसे ही दुखी तो यहां बताया है सजन पती मिले, सजन कंत मिले सजन बरतार मिले तभी नारी का जिन सुकमे और सजन नहीं हो तो उनका जिवन अधूरा इतना के अधर के अंत में यही का है ऐसे नरतन हरी बजन बिना बैए बैए नो इतना परसंग दिया क्यों यह समझाने के लिए उससे बताया कि इनके विकर यह बिकार नेतर के बिना देही बिना नेन बिना देही जल बिना कूप फल बिना तरवर बंत बिना हाती ऐसे मन से जीवन परमात्मा के बजन के विगर सुमिरन के विगर बेकार है माराज़ जीवन में बजन का बरोसा करो साधना का बरोसा करो माराज़ जिन जिनोंने साधना की है उनका ही जीवन सफल हुआ है माराज़ उनका ही सफल हुआ सार्तग हुआ जीवन उपर के आड़मर की कोई मेत्व नहीं अंत्मे माराज़ साधना की मेत्व है रात्री की सत्संग में परसंग आया था सब सांती पर सुनोगे कोई साथ ने बोलोगे बोलने में आपको कस्ट होता है साथ में बोलने पाता है संगित में बेशुर होता है इदली सांती से सुनो मन ही मन में बोलो लाग रंग रामकुरे जोगिया अभी क्या लगा वेरा लाग रंग रामकुरे जोगिया अभी क्या लगा वेरा परवात्मा के नाम का रंग लग गया रंग चड़ गया अभ राग क्या लगाना है राग लगाना अडंबर है पाकंड है माराज बजन करना ही यतार्त है लागो रंग रामको अभी क्या लगावे राग परवात्मा का रंग लगया नाम का रंग लगया अभ क्या राग लगाना है कई सूतो सुख नीदे रे नेंदों प्रकार की माराज जो हम सोते हैं उस नेंद की इतनी चर्चा नहीं की संदों अग्यान नेंद जो है इनमें जाग जाग अग्यान रुपी नेंद से जाग जाग भाई बैनों जो हम सोते हैं वो तो गंटा दो गंटा चार गंटा में व्यक्ति जाग जाता है पर अग्यान नेंद में तो कितने युगों से जीव सोया हुआ है कितने युगों से जागने के बाद में ही वो सोया ही रहता है संत महापुरस अग्यान निन से जागने की चर्चा करते हैं किम सुतो सुक नींद मेरे जोग्या नींद परेरी त्याग चेतन चोकी बेट जारे ए जोग्या धार्या कंडे वेराग चेतन चोकी बेट जारे ए जोग्या धार्या कंडे वेराग चेतन चो अपना आप चेतन का अनभव करो माराज चेतन का अनभव करो मैं आत्मा चेतन हूँ वोही हमारा सत्सुरूप है उनमें थिर हो जाओ चेतन चो की बेड़ जा धार अखंद बेरा जब मैं आत्मा हूँ ऐसा अनभव हो जाएगा जग संसाथ से सुत्य बेराख बजाएगा मैं आत्मा चेतन हूँ ऐसा अनभव होने के बाद में फिर जगत नहीं रेता है जगत का अभाव हो जाता है ग्यान में जगत को सविकार नहीं किया माराज जगत कुछ है जग संसार सुपना है माराज सुपना है रात्र में हम सोते तो कितना देखते हैं वो केवल देखने मात्र होता भास मात्र होता कुछ है नहीं जागने के बाद में कुछ नहीं तो ये जितना जगत संसार देख रहा है जब तक हम सोयव हुए है तब तक दिखाई देता है अग्यान आवस्ता में सोयव हुए है तब तक ही अदिखता है जब ग्यान रुपी जगत आवस्ता में आजाओगे तो जगत संसार का अभाव हो जाएगा जगत नई रहे गा, पिर तो केवल जगदीश रहेगा, केवल परमातमा रहेगा, केवल आप सेमातमा रहेगा चीतन चोपी बेड आधार अखंद भेरा बिराग का आरत है, किसी में राग नहीं हो, उनका नाम बेराग होता है जब तक हम चेतन आतमा और परमातमा का अनभव नहीं करेगा उनका अनभव नहीं होगा तो जीव कहीं कहीं पस जाएगा कहीं कहीं ये बरोशा कर लेगा विश्वास कर लेगा संसारी लोग गरस्ते लोग परिवार में पसे हुए है हम लोग बक्त लोगों में फस गए संसारे लोग ने पुटम परिवार का बरोसा कर रखा है महाराज ये हमारे है पर परिक्षा करो तो आपके कोई नहीं मिलेंगे महाराज हम बरोसा कर रखते हैं बक्त लोगों का सेवगों का ये चेला चेलियों का प्रिक्षा होने परी सब खेल होने वाले अपना कोई नहीं मिलेंगे जो अपना है उनसे हम बेमुके माराज आप हम सब विचार करें रव करें आप लोग भी जिनका बरुसा कर बेटे हो अंत में दोका देने वाले कोई आपका नहीं होंगे हम जिन लोगों का बरुसा कर बेटे हमारी इतने सेवग हैं इतना भगत है इतना है भूल हमारी बिश्वास करने के लाएक एक गुर्देव है माराज एक गुर्देव है एक परमात्मा है वहां कि कोई बरुसा की पातर नहीं है यह तो जगत है मेड़ा है हमारे गुर्दे बहुत वार खरमाते बही ये इतना कि तुम्हारे पास भीड होती भीड का व्रोशा मत करना ये भीड किसी का नहीं है मारा भीड मेला है इन में कोई-कोई हनस होते है माराज बाकी सब भीड सब कच्रा है ये कच्रा तब तक इस्ताई कब तक रेता है माराज जब तक वायू नहीं है तब तक कच्रा इस्ताई रेता है थोड़ा सा वायू जोंका आया कच्रा उड़कर के चला जाता है माराज जग ऐसा ही है जग का कोई बरोसा ने करो धारा खंड भेराग कौन किसका है माराज जिनका है अमकून को भूल बैटे है भूल बैटे है भाई बैटे हैं भाई बैटे हैं आप हम सभी ही भाई बैन परमात्मा का वरुसा करो गुर्देव का वरुसा करो भागी जगत का वरुसा करने से हम अंत में पिस्ताएंगे अंत में रोएंगे माराज कोई किसे का नहीं मिलेगा इसलिए हमारी महापुरसों ने फरमाया है बजन करो सुमिरन करो यही सहर है माया माया सबे के चीना नाई कोई माया माया सबे के चीना नाई को जन दरियान जे नाव बिना सब ही माया होई जन दरियान जे नाव बिना सब ही माया हो सब ही माया हो सिरसदु गुरुजी महाराज जिखे परवात्मा के नाम के विगर समाया है महाराज बजन ही जिवन में सार भाई बैनो इन खाय वरुशा करो इन खाय विश्वास करो बागी कोई वरुशा करने के लाइक है यह नहीं महाराज कोई नहीं है गरवास में बहुत दुख पायो कोल भचन कर बायर आयो इस दुनिया में आये के सुख भोग्या सेज परीका इस दुनिया में आये के सुख भोग्या सेज परीका सुख भोग्या सेज परीका फिर सद्गुरु जी महाराजी की सद्गुरु कभिर साहब का परोध है उपदेश है जी गर में तुम कितना दुखी ता कितना संकट में था उस से परमात्मा से वागा किया कोल किया हे वाली इन आपत्ति से इने विपता से आप छुटकारा दिलाओ मैं कभी आपको बूलूंगा नहीं परमात्मा ने किरवा करके मनुष जिवन दिया गर्ब से वार आया जुआदा को बूल गया सुख भोग्या सेज परी का संजारी सोकों में जी उलज गया फस गया उस वाधा को भूल गया गुरु लोग वाधा को या दिलाते हैं मारा सुमर्थ दिलाते हैं बंदावो दिन याद करो उपर पावे तले सीश मर्थ मंडल में आये के क्यों भूलो जग दी मर्थ मंडल में आये के क्यों भूलो जग दी क्यों भूलो जग दी सिर्शदु गुरु जी महाराज उस दिन को याद कर जीव याद कर ये उबदेश को एगदेशी नहीं है एक किसी को नहीं है अपन सब लोगों को भई उस दिन को याद करो भूदे याद करो और जीव जोदे नहीं याद करो उपर पावत तलसी मर्थ मंडल में आये के क्यों भूल्यो जग दी उस परमात्मा को क्यों भूल बेटा जीव इसलेए सुद्गर ग्रु कबिर साब कहते हैं मद भूलो नाम हरी का परमात्मा को मद भूलो परमात्मा को हम कब भूलते हैं परमात्मा का अलावा हम किसी का बुरुसा करते हैं अपना मानते हैं तब ही परमात्मा की भूल होती है तब ही उनको हम भूलते हैं माराश परमात्मा के अलावा अपना कोई है यह नहीं माराश कोई ही नहीं है सद्गुरु कविर साम ने बहुत पुकार के कहा है निर्णे करकर दिख दिवाना कोई नहीं जग में तेरा अंसा छोड़ो जगत बेवारा निर्णे करकर दिख दिवाना कोई नहीं जग में तेरा निर्णे करकर देख दिवाना कोई नहीं जग में तेरा बोलो रामजी महाराद निर्णे करकर देख दिवाना कोई नहीं जग में तेरा अन्यवब करो आप हम सब भाई बेनो कोई अपना नहीं है जगद सब संसारी लोग अपना अपना स्वार्थ को लेकर करके अपना होते है स्वार्थ पूरा हुआ फिर भाद में कोई किसी का नहीं रेता इसी देशी से शद्गुरु कबिर साथ कहते है गुरु चेला आदोई साइक जोडी बिछड़त देखी सब की जोडी सब बिछड़ने वाले है जो बिछड़ने वाले हैं उनका क्या पुरोसा करना महराज उनका क्या पुष्वास करना है सब बिछड़ने वाले है गुरु चेला दोई साइक जोडी बिछड़त देखी सब की जोडी काड़ बली ने गरदन तोडी आये के बस चलानी मर्द बलीका इस जिंदगी में आये के मस चलानी मर्द बलीका मत भूलो नामे घरीका मत भूलो नामे घरीका नाम परमात्मा को याद राखो मैं वे वेलो वोई अपना है और संसार में कोई अपना नहीं है कोई अपना नहीं है अंत में सब विलग होने वाले अलग होने वाले हैं अभी जो अपना दिखाई देता है वो सब स्वार्थ को लेकर की दिखाई देता है स्वार्थ पुरा हुआ फिर बाद में जिनको हम मित्तर मानते अपना मानते वहीं दूसरे हो जाते वहीं पराए हो जाते हैं भाई भाई आलग हो बैड़ते हैं पुत्र पिता को छोड़ करके दूर चला जाता है सब सुहर्थ का ही तो नाता है ये भाय बैरो बरुसा भगवान का करो परमात्मा का करो वही अपना है संसार का बरुसा मत करो ये बरुसा करने की लाइक नहीं है मारादश रहा गुरुम की भैवेणों को इस पर संपर धान देड़ान भैवेणों सद्गूरु सबढन जो चले गुरुदह ने जो राज बताए जो अमces अधान बताई उस पर चलो जगद के पेशे मत जाओ जगद के पच्छे मत जाओ जगद के पेशे जाने से हानी होगी गुरु लोगों की बता ही राही पर चलने से लाब होगा उदार होगा, कल्यान होगा जगद के पेशे जाने से ये लोग और परलोग दोनों बिगड जाता है ये लोग भी बिगड़ता और पर लोग भी बिगड़ता है गुरु लोगों की बताई राए पर चलने से ये लोग भी सुद्रेगा यहां भी आपको यस मिलेगा केरते मिलेगी आपको वावा मिलेगा दन्यवाद मिलेगा महराज और परलोग तो आपका सुद्रा हुआ ही है सद्गुरु सब्धा जो चले सोही जन छूटे जग मरियादा में रेते जन जमडा लूटे गुरु धर्म का पक्स करो महाराज जग तो लोगों का पक्स नहीं संसारियों के क्या पक्स करना है दुआने वाले लोग हैं वो गुरु धर्म की पक्स करो गर दंगा कर ले एक पिर हरी काचित धर ले बहुसा घर से पार उतर ले कए कभीर मुक गाय के बढ़ जागे मोज बली का पसानंदी अनंद है सदा परमात्मा का नाम का सुविरन करो भाय वैरू उसे हम वादा कराए हैं कोल कराए हैं उस वादा को निभाओ पुरा करो राम नाव राम नाव राम नाव लीजे राम नाव रते रते राम रते पीजे राम नाव राम नाव राम नाव लीजे राम नाव रते रते राम रते पीजे राम नाव राम नाव गुरुजी से पाए। राम नाव मेरे इर दे समाया। राम नाव राम नाव बजरे भाई। राम नाव पतंतर तुले ने काई राम नाव राम ये हो राम नाव पतंतर तुले राम नाव राम नाव या तीनी का राम नाव सबे सादन काहे तीका राम नाम राम नाव यातिनी राम नाम सबसादन राम नाव राम नाव याति मोय भावे राम नाम नाव नाव याति मोय भावे राम नाव राम नाव बोलो मेरा बाई राम नाम नाव याति मोय राम नाव याति मोय भावे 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 राम याति मोय भावे राम याति मोय भावे राम याति मोय भावे राम याति म कर्दल में करें करें